हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पॉलिटेक्निक कॉलेज की 14 चात्रों ने मिलकर बनाए E-Cycle बिना पैडल मारे ही दोड़ी 25 से 30 किलो मीटर तक बार्डमेर के पॉलिटेक्निक कॉलेज के मैदान में बिना पैडल मारे सरपट दोड़ी E-Cycle वो साइकल है जो एक मरतबा चार्च होने पर 20 से 30 किलो मीटर तक चल सकती है कॉलेज में 14 विद्यार्थियों ने मिलकर एक महीने के प्रयासों के बाद इसको तयार किया गया है इन विद्यार्थियों ने पहले 12 दिन तक प्लानिंग की और प्लान कर कंट्रोल मोटर BLDC का निर्माण किया लेट एसिट बैटरी का उप्योग करके इसका निर्मान किया गया E-Cycle के चलने पर 20 से 30 पैसे प्रती किलोमीटर लागत आ रही है Solar Cell Improvement अनूठी है ये साइकल Electronic Mechanical पर चलती है बार्डमेर में जैसल में रोट पर स्थित Polytechnic College में चात्रों ने E-Cycle तयार करने की बाद बार्डमेर शहर में चल्चा का विश्यवन्ती नजर आ रही है बार्डमेर शहर में College विद्यारतियों द्वारा बनाए गई इस E-Cycle की हर कोई चल्चा करना है बार्डमेर में तयार की गई इस E-Cycle की सोचल मेडिया में आने पर जात्राओं को फोन पर बधाई देने वालों का ताता लगा हुआ है यह एलेक्ट्रिक वेहिकल बनाना तो हमारा केवल एक ऐसा उदेश्य था कि इसके थूरू इन में ऐसी सोच आए कि यह कुछ भी अपने सेल्फ लेवल पर दूसरी प्रोजेक्ट भी डेवलब कर सके यही हमारा उदेश्य था इसमें हमने डारेक्ट स्टुडेंट को टार्गेट देते हैं कि वन मंथ आप रिसर्च करिए इसके उपर और वन मंथ के बाद आप डिसाइड करिए कि कहां पर हमने हर जगे वास्ट बंगओल जहां पर इसका प्रोड़क्सं होता रहता है बैटरीश का और जोडपूर या दूसरी जैपूर शेटी में मुंबई बता किया कि इसकी सब्साइड क зр. ती फिर सब्रूल का पर, लो। हमने पर्टा है तो इससे सथा अगर आगर आपके लिए लेक्ट्रिक वेहिकल से हमारे पास वीकल के रहे हैं यह सब इसी फिल्ड में रिसर्च करेंगे तो देश के लिए तो यह एक बहुत बड़ी आफ़र्चनेटी ज्यागरुक टेवी की बाड़ में से ठाकर राम में एक बाल के रिपॉर्ट